वक्त बहुत कम है इसकेश पर हमारे सत्थ बाइपोरेटर मौजज़ीन शहर बहले की तमाम मौजज़ शक्तियात है सबका नाम लेना मुश्किल है मैं आपके ये कहना चाहूँगा फोड़े से वक्ते में केवार्ड नमबर छे का जिन्नी इलक्षन ही नहीं बलके आपको शहर के हालाग पर नज़र रखने मालेगाओं की क्या हालत है आप अम्नाज़ा कर सकते वांग्रेस पार्टी शीयुसिना जैसी किर्शा परस्ट पार्टी के साथ इक्तिरार में शाज्यदारी करके उनको इक्तिरार देती है उनको ताकशक देती है और माने वाँष्ट हेर काल पॉड़िशन के खुदूद में रहने ओने वालों का पानी उनको परोक्त करती है लोग अपने लोगों के लिए पानी नाने की कोशिश करते हैं ये अपने लोगों को पानी से महरूम करने की साधिश करते हैं सिर्फ अपने एक्तेदार के लिए मैं आपको ये बताओ कि मैंने माने गाओं में इस्तिलाही पेशे नजर सियास्त में पदम रखा था और अल्ला का करन है कि मैं अपने मकसद में काम्याब रहा जो लोग कभी नमाज में पढ़ते थे कभी सर पर टोपी नहीं रखते थे कभी छेहरे पर डाड़ी नहीं रखते थे कभी हद उम्रे था उनके खांदान में तसरवर नहीं था आज ये सब कुछ वो लोग कर रहे एक वक्त था पूरे महाराश्टे के अंदर कांग्रेस पार्टी की पोजिशन इंतिहाई खराब थी पुर्थिनी राज चौहार जो महाराश्टे के CM रहे और कांग्रेस पार्टी क के बड़े लीडरों ने बंबई में मेरे साथ मिटिंग की थी और ये कहा था कि कांग्रेस पार्टी का मेर आप बनवा दो आपको क्या कार्टी फंचाहिए हम देते मैंने उससे कहा था इस बात के दवा शेक रशीद और शेक आशिक दोनों हैं वो इस मिटिंग में मौजू मैंने मालेगाओं के लिए एक इंजिनरी पालिज मांगी थी मैंने मालेगाओं की 15 जोपड़ पटियों को सलंग डिक्लेर किया जाए मैंने इस बात का मतालबा किया था मालेगाओं सेंट्रल और मालेगाओं बाहर की 5 ग्राम पंचाहिए जब मालेगाओं का रपोजिशन मे शामील हुई तो उसके प्रफ करने के लिए हैं मैंने 5 करोर रूपिय का मुतार्बा किया था उन्होंूने ये अद वी सारी चीजे मुंजूर की थी आज मैं तिकना रुख खड़े हो करके ये बात बोल रहा हूँ ये बात उन्होंने मन्जूर की थी लेकिन धोका ये किया कि उन्होंने एक काम भी ये करके नहीं किया जब कोई काम मैं अपने पास सलाह एमेले दौर में करने के लिए कोशिश करता था ये बात बेटे पार्टी के लोगों के पास पहुँच करके सच्टा उनकी की सीए मुलता था कहते थे जगर इनका खाम कर दोगे पार्टी का नाम खराब हो जाए है अच्छे तमाम सामों को इनमो रोता है आज माले गाउं की क्या हालत है बात शहर का अवली शहरी और मेयर है और बेटा शहर का इनेले है शहर कच्रों के धेर पर है शहर का पानी बेचा जा रहा है पूरे शहर की हालत इंतहाई अक्तर और खराब है दो साला दौर कार्पोरिशन का गुजरा इन्होंने पहले साल में महागल बंदन के कार्पोरेटरों को उनके वालते में काम करने के लिए सिर्फ चार-चार लाख रुपिय का फंड दिया और इनके अपने कार्पोरेटरों को पचास लाख का फंड असी लाख का फंड एक करोड का फंड एक करोड असी लाग रूपिये का फंड दिया हम ये शिकायत ले करके छीफ मिनिश्टर के पास गए मैं गुलन भाई मुस्तवी हम तिनों वहां मौझूद के सीम में खड़े होकर के हमारा इस्तिद्बार किया था और जब हमने सुबतों के साथ बाक्षी के कार्पोरिशन में पांग्रेश का मेयर रहते हुए हमारे साथ शहर के उन अलापों को कमाम मुनियादी जरूरतों से महरूम करने के लिए हमारे कार्पोरिशन को फंड दिया जा रहा है इसलिए हम आपके पास इंसाथ की दोहाई के लिए आए है उन्होंने बज़ट परिश्के दिया कमिशनर को इस बात का पावन किया कि इंसाथ होना चाहिए और जिन अलापों में इन्होंने फंड डाला है उसकी इंक्वाइरी होना चाहिए ये दो साथ का अर्सा हमारे कार्पोरेटरों को हर किश्मु के फंड से महरूम रखा गया ताकि ये बजनाब हो जाए इनके वाल्ड में काम ना हो लोग नाराज हो मैं अभी आया मुझे चिठी दी गई वाल्ड में कुछ कामों को कुछ दे करके शिकायक दी गई मैं ये बताना चाहता हूँ कि कामरेश पार्टी ना इस शहर की हमदर बे है ना आपकी खैरपा है जब के चुन कर आने के बाद अगर कोई मेयर बनता है चीफ मिनिस्टर बनता है और प्राइम मिनिस्टर बनता है तो उसकी धिम्मेदारी होती है कि सब की डुमा इंटर्जी करे और सब के इनी में यक्साव सुलूप का फैसला करे लेकिन माले गाओ का मेयर माले गाओ की कामरेश पार्टी महागड़ बंदन के कार्पोरेटरों को हर करे के फंड से महरूम रख रही है और इने वार्ड में और शहर में पढ़्डह बंदन करने कीकोशिश्थी दार हिए इनके वार्ड़ों में कोई काम ना हो कोई साथ सफाई ना हो किसी तरक्टी कोई तरक्टी ना हो ताके पांग्रेस पार्टी के इनको दोनोणों और बरिष्कराशारों को कार्पोरेशन के खजाने को तो दोनों हाथ से लुखने का मौका वी ज़िए मैं आज से वक्त खतम हो रहा है ये गुजारिश करूँगा कि कहना तो मुझे बहुत कुछ है लेकिन वक्त आएगा आज से बात करेंगे आज इस वक्त इस बड़े पूरे जलसे में हजारों के मजमे मैं आप से ये अपील करना चाहता हूँ कि आप प्रोपिसर अमानुला की साथ की ऐलिया शकीला बेगम को रिजवान सर की वालदा को जो पढ़ी रिखी शुल्टी हुई खांदानी हैस्यत रखने वाली खातून है हमने उन्हें उम्मीद्वारी दी है ये वो खातून है जिनके शोहर में हैदराबाद में पुलिस दिक्षन का जुल्म जेल आई पांग्रेश की हमेशा मुखालपत करते रहे आज हमने उम्मीद्वारी दी है और आप से ये गुजारिश करते हैं कि आप उनको अपना कींटी ओर दे करके कामियाद करें आने वाले चैई जून को इलक्षन है वार्डे के तमाम लोगों से मैं ये गुजारिश करूँगा कि सुबा की अववलीं साथों में आप अपने घरों से लिकल करके ओर दे वरना आपके नाम का गुज़स ओर डाल द कि ये आप संजीदा होगे और अपने अर अपने बच्चों के मस्तक्विल के लिए बेहतर फैसला करें उसके पिशे नजर आज आपके तर्मियान हम अपील कर रहे हैं आफिर मेरी ये गुजारिश है इनके बदर्वानी और प्रश्टा चारी से ना स्कूले महफूज है ना मदरसे महफूज है ना इगाहे महफूज है और इस शहर को हर अरिके से इनोंने लोटनी लोटने की कोशिश की है संजेद हमाद अचरफ की इदा अचरफी लोगों के एक भुजर्द करीन शक्सियत के नाम से मौसूमी इसकी इदा को चार दिवारी के नाम पर 35 लाग रुप कर दिएगा बुजर्द मिल जम्ह कराया गया है यह उसका काज़ी सुबूत है हम अभी तरह से के इक्ताम के बाद आपके दर्मियान इसे तक्सीम करेंगे आप इसे देखिए हमारी बात हावा हावाई नहीं है हम जो कह रहे हैं सुबूतों के साथ कह रहे हैं इसलिए आपक के बिस्तर मस्टबिल के लिए आपको संजीदा फैसला करना होगा और उन लोगों को जो इस शहर को लूप रहे हैं और इस शहर की तरफ्की में रुपावट बने हुए हैं उनको घर बैखाना आपकी जिल्मेदारी है इस अपील के साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूँ के 23 जून को चारे वाली बाई जिसका निशान जिसका निशान है दो नंबर की बतन है ओग दे करके आप रम्याब करेंगे बहुत बहुत सुखी है